Hello friends, welcome to the session. Friends, यहाँ पर एक बहुत बड़ा नंबर मैंने लिखा है five seven eight nine two eight, पाँच लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ अट्ठाईस, और उसका स्क्वायर करना है। और इस जो स्क्वायर करने के बाद जो नंबर आता है उसके लास्ट के दो डिजिट फाइंड करने हैं। और ये आपको सिर्फ दो सेकंड में, तीन सेकंड में या समझ लो पाँच सेकंड से कम में करना है। और दूसरा चैलेंज ये कि विदाउट पेपर एंड पेन करना है। तो ये आप कैसे करेंगे, इसके लिए एक बहुत सिंपल टेक्निक मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। तो देखते कि आ, कैसे हम ये कर पाते हैं पाँच सेकंड के अंदर अंदर, that too without paper and pen के, बिना पेपर पेन के। तो उसके लिए सबसे पहले आपको याद होना चाहिए, जो फर्स्ट रिक्वायरमेंट है यहाँ पर, पहली जो चीज़ की ज़रूरत है कि एक से पच्चीस तक के स्क्वायर आपको याद होने चाहिए। जनरली जो भी स्टूडेंट्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपियर होते हैं उनको वैसे याद ही होता है, पर अगर आपको नहीं भी याद है तो एक बार आपको याद करना पड़ेगा, क्योंकि तब ये जो क्वेश्चन है, इस तरह के जो क्वेश्चन है आप बहुत ईजीली कर पाओगे, मतलब पाँच सेकेंड से भी कम में, मतलब देखते ही आप आंसर बता सकते हो। पाँच सेकेंड दो सेकेंड की बात नहीं करूँ मैं, चलो आप देखते ही आंसर बता सकते हो कि इसके लास्ट के दो डिजिट ये होंगे। ठीक है, तो एक से पच्चीस तक के स्क्वायर पहले आपको याद रखने हैं। मेरे पास टेबल बनी है, मैं आपको एक बार बता देती हूँ ताकि हम आपका और मेरा दोनों का टाइम सेव हो सके। यहाँ पर एक से तीस तक के हैं, लेकिन हमें एक से पच्चीस तक के याद रखने हैं, मतलब कि यहाँ तक याद रखना है आपको, यहाँ से यहाँ तक। अब आप कोई सा भी नंबर पकड़ लो और उसके लास्ट के, उसके स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट हम निकाल सकते हैं। अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन यहाँ पर बताती हूँ, आप ध्यान से देखना। इसी टेबल पर मैंने आपको कहा है कि स्क्वायर्स आपको खाली पच्चीस तक ही याद रखने हैं। ठीक है, अब पच्चीस प्लस पच्चीस होता है पचास, ठीक है, छब्बीस प्लस चौबीस होता है पचास, तेईस प्लस सत्ताईस होता है पचास, एक प्लस उनपचास होता है पचास। ठीक है, तो ऐसे सारे कॉम्बिनेशन होंगे यहाँ पे एक से लेकर के पच्चीस में। अब आप देखो, सिर्फ सिंपल एक चीज ऑब्जर्व करना, ये है चौबीस, ये है छब्बीस, दोनों के स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट सेम है, चौबीस और छब्बीस स्क्वायर, राइट, चौबीस प्लस छब्बीस पचास, सत्ताईस स्क्वायर तेईस स्क्वायर, दोनों के लास्ट के दो डिजिट सेम है, सत्ताईस प्लस तेईस पचास, अट्ठाईस प्लस बाईस पचास, उनतीस प्लस इक्कीस पचास। ठीक है, तीस और बीस तो वैसे ही चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वैसे ही निकाल सकते हैं। तो इसका मतलब अगर आपने एक से पच्चीस तक के स्क्वायर अगर आपको याद है, उनके लास्ट के दो डिजिट अगर आपको याद है, तो पच्चीस से ऊपर वालों में खाली आपको क्या करना है, पचास में से उस नंबर को माइनस करके और उसका स्क्वायर निकालना है। अब कैसे निकालेंगे, समझो मैंने आपसे पूछा कि मुझे समझो 47 का स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट चाहिए। अब 47 का स्क्वायर, 47 50 से कितना डिफरेंस है? तीन, ठीक है। तो आप तीन का स्क्वायर निकालो, तीन का स्क्वायर कितना हुआ? नौ, मतलब कि लास्ट के दो डिजिट आपको चाहिए तो जीरो नौ, ठीक है। तो 47 स्क्वायर जो भी होगा, जो भी नंबर आएगा उसके लास्ट के दो डिजिट होंगे जीरो नौ। अब ये नंबर चाहे कितना भी बड़ा हो, five six seven eight four seven, अगर आपको इस नंबर के लास्ट के दो डिजिट निकालने हैं तो आपको लास्ट के दो ही डिजिट चाहिए। इस लास्ट के दो ही डिजिट का स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट आपको निकालने हैं, लास्ट के दो डिजिट के स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट निकालने हैं। मतलब लास्ट के दो डिजिट क्या है यहाँ पर 47 और उसका स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट कितने आ रहे हैं? जीरो नाइन, ठीक है। तो इट, ये इतना सिंपल है। अब 47 स्क्वायर, 47 को आप 50 में से माइनस आपको करना है, तीन आ रहा है, तीन का स्क्वायर नौ आ रहा है, मतलब इसके लिए आपको किसी तरह के पेपर वर्क की जरूरत नहीं है। समझ रहे हैं आप? आप कैलकुलेटर पे करके देख सकते हो, 47 का जब स्क्वायर करोगे सैंतालीस का, तो लास्ट के दो डिजिट जो है वो जीरो नौ आएंगे। अब आप कोई सा भी नंबर ले लो, अभी मैं पहले 50 से छोटे ले रही हूँ, 50 से बड़े नंबर के लिए भी यही सेम ही मेथड है, लेकिन अभी 50 से छोटे छोटे नंबर की हम थोड़ी प्रैक्टिस कर लेते हैं। अभी समझो आपको 42 का स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट निकाल लें, आगे भी कुछ डिजिट्स हो सकते हैं पर लास्ट के दो डिजिट 42 के, क्योंकि आगे के कोई, इसके पहले कोई भी डिजिट है वो आप मायने नहीं रखते लास्ट के दो डिजिट निकालने के लिए। अब 42 स्क्वायर का हमको लास्ट के दो डिजिट चाहिए, 42 50 से कितना कम है? 8, तो 8 का स्क्वायर कितना हुआ? 64, ठीक है। आठ का स्क्वायर 64, तो 42 स्क्वायर के भी लास्ट के दो डिजिट होंगे 64। हम सिर्फ लास्ट के दो डिजिट की बात करें, मैं आपको पूरा आंसर नहीं बता रही हूँ, लास्ट के दो डिजिट की हम बात कर रहे हैं। कई बार ये जो मेथड है वो ऑप्शन को ऑप्शंस को एलिमिनेट करने के लिए भी काम में आती है, तो अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए इसकी। इसी तरह से और भी कोई भी नंबर ले लीजिए, सपोज आपको आ, समझो 38 स्क्वायर, इसके लास्ट के दो डिजिट निकालने, 38 50 से कितना कम है? 12, 12 का स्क्वायर कितना होता है? 144, और उसके लास्ट के दो डिजिट कितने हुए? 44, 44, ठीक है। तो 38 स्क्वायर के भी लास्ट के दो डिजिट जो है वो 44 होंगे। आप कैलकुलेटर पर क्रॉस चेक कर सकते हो। अब इसी तरह से हम 50 से बड़े नंबर भी ले सकते हैं। 50 से बड़ा नंबर सपोज आपने लिया सत्तावन, तो ये 50 से कितना बड़ा है? 7, 7 का स्क्वायर कितना हुआ? उनपचास, तो सत्तावन स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट होंगे 4 और 9। आपको 89 स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट निकालने हैं, तो यहाँ पे आपको 50 से डिफरेंस लेने की जरूरत नहीं है, आप यहाँ पे 100 से ले लो। 100 से डिफरेंस लिया तो कितना हो गया 11, तो 11 का स्क्वायर कितना हुआ 121, तो लास्ट के दो डिजिट क्या हुए 2 एंड 1। ठीक है, 100 और 50 जो भी करीब हो उसका आप डिफरेंस ले सकते हो। ठीक है, अ, इसी तरह से अगर सपोज आपको 97 स्क्वायर इसके लास्ट के दो डिजिट निकालने, तो 97 क्योंकि 100 के पास है तो हम 100 से डिफरेंस ले लेंगे। तो 100 से डिफरेंस किया तो कितना आया 3, 3 का स्क्वायर हुआ 9, तो 97 स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट कितने हुए 0 9। अगर आपको, अ, 63 का स्क्वायर के लास्ट के दो डिजिट निकालने तो 63 50 के पास में है, 50 के पास में है, तो 50 से कितना ज़्यादा है 13, तो 13 का स्क्वायर कितना हो गया एक सौ उनसत्तर होता है, 169, तो उसके लास्ट के दो डिजिट कितने हुए 6 9। ठीक है, अब आगे कितना भी बड़ा नंबर हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर एग्जाम्पल दिया 578928, ठीक है, लास्ट के दो डिजिट क्या है 28, 28 जो है वो 50 से कितना कम है 22, 22 का स्क्वायर कितना हुआ चार सौ चौरासी, फोर एटी फोर, तो इसके लास्ट के दो डिजिट कितने होंगे 484 के लास्ट के दो डिजिट जो होंगे वही होंगे, दैट इज 84। ठीक है, तो एकदम सिंपल मेथड है। मतलब अगर आपको 1 से 25 तक के स्क्वायर याद है तो नंबर देखते ही आप बोल सकते हो, कोई सा भी नंबर आप उठा लो, 3 4 5 6 7 2, मे बी 1 और मे बी 2 2 व्हाट एवर। ठीक है, और इसका स्क्वायर निकालना है तो 22 का स्क्वायर कितना हुआ चार सौ चौरासी, तो चार सौ चौरासी मतलब लास्ट के दो डिजिट आए 84। अगर मैंने यहाँ पे समझो 8 2 कर दिया, 8 2 का तो 18 का स्क्वायर कितना होता है 324 होता है, तो इसके लास्ट के दो डिजिट कितने हो जाएंगे। ठीक है, कोई सा भी नंबर ले सकते हो। मैंने जैसा आपके आपको बताया इवन पेपर पेन की भी आपको ज़रूरत नहीं है, एकदम देखते ही आप आंसर बोल सकते हो, right. 1 2 5 7, may be 4, may be 6 और इसका स्क्वायर किया। अब ये है 46, 46 50 से कितना कम है 46, 4 कम है, 4 का स्क्वायर हुआ 16, ये हो गया आंसर। ठीक है, सेकेंड्स में आप कर सकते हो। तो आई होप ये मेथड आपको समझ आ गई होगी और थोड़ी सी प्रैक्टिस करिए ताकि आप फटाफट फटाफट निकाल सकें। और, और भी अच्छे ट्रिक्स के साथ में मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Bye bye.